सेना अध्यक्ष के कश्मीर दौरे के बीच आतंकियों ने त्राल के नगरपालिका अध्यक्ष की गोली मारकर हत्या कर दी।
बहू को पॉजिटिव पाए जाने के बाद सोमरीपीटा गांव में उसे घर से बाहर निकाल दिया गया।
टीके को लेकर देश के कई ग्रामीण इलाकों में अलग अलग अफवाहें फैल रही हैं।
राम रहीम अपनी करनी की सजा भुगत रहा है।
चीन के कृत्रिम सूरज बनाने के दावे ने दुनिया को चिंता में डाल दिया है।
सवाल यह है कि ये दोनों आरोपी क्या पहले भी गाजियाबाद के डासना आ चुके हैं?
कानपुर में पच्चीस हजार का इनामी बदमाश को भरी दोपहरिया लोग छुड़ा ले गए।
यू पी बोर्ड की दसवीं कक्षा की परीक्षाएं पहले ही रद्द की जा चुकी हैं। भारतीय सेना की जवाबी कार्रवाई में वो झूठे आरोप लगा सके।
मौलवी अब इबादत के साथ साथ कोरोना के खिलाफ जंग में भी शामिल हो गए हैं।
प्रेमिका का प्रेमी के घर में बैंड बाजा बारात ले जाने का एक अनोखा मामला सामने आया है।
जम्मू कश्मीर में शांति बहाली और विकास के कार्यों में आई तेजी से घबराए आतंकियों ने एक बार फिर कायराना हरकत की है। आतंकियों ने पुलवामा में त्राल नगर पालिका के अध्यक्ष और बीजेपी नेता राकेश पंडिता की गोली मारकर हत्या कर दी। पुलिस के मुताबिक राकेश पंडिता अपने किसी दोस्त से मिलने पास ही में गए थे जब आतंकियों ने इस कायराना हरकत को अंजाम दिया।
इसी जगह पर बीजेपी नेता राकेश पंडिता को गोली मारी गई। जम्मू में बीजेपी नेता राकेश पंडिता की अंतिम यात्रा शुरू हुई तो मातम में डूबे परिवार के लोग फूट फूट कर रोने लगे। इसके बाद राकेश पंडिता का अंतिम संस्कार किया गया, लेकिन उनके जाने से परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। राकेश पंडिता की पत्नी के मुताबिक उनके पति घर में अकेले कमाने वाले थे। ऐसे में उनकी मौत से उनका पूरा परिवार बिखर गया। उन्होंने प्रधानमंत्री से न्याय की मांग के साथ परिवार को आर्थिक मदद देने की गुहार भी लगाई।
अब हमको हम मोदी जी से यही करते हैं, वहाँ पे उसको यही बोलना चाहते हैं कि हमारा हमको इंसाफ दो, हमको इंसाफ मिले, तो बस वही और कुछ नहीं।
सेना अध्यक्ष के कश्मीर दौरे के बीच आतंकियों ने त्राल के नगरपालिका अध्यक्ष की गोली मारकर हत्या कर दी जब वो अपने दोस्त से मिलने गए हुए थे। पाकिस्तान के इशारे पर काम कर रहे कश्मीर में लश्कर के संगठन पी ए एफ एफ ने इस हमले की जिम्मेदारी ली। हत्या की वारदात के बाद बीजेपी नेताओं और कश्मीरी पंडितों का गुस्सा फूट पड़ा।
राकेश पंडिता की हत्या से नाराज बीजेपी कार्यकर्ताओं ने कुपवाड़ा में प्रदर्शन किया, जहां उन्होंने पाकिस्तान में बैठे आतंकी हाफिज सईद और मसूद अजहर का पुतला फूंका और राकेश पंडिता के लिए न्याय की मांग की।
इनका सफाया हम कश्मीर घाटी से करेंगे, खून का बदला हम खून से लेंगे। श्री राकेश पंडित जी की शहादत व्यर्थ नहीं जाएगी।
बीजेपी नेताओं में नाराजगी इस वजह से भी है क्योंकि कश्मीर में लंबे वक्त से आतंकी बीजेपी नेताओं की हत्या कर रहे हैं। आज से एक साल पहले तक की ही बात करें तो जुलाई दो हज़ार बीस से अब तक ग्यारह बीजेपी नेताओं की हत्या की गई है। आठ जुलाई दो हज़ार बीस को तीन बीजेपी नेताओं, नौ अगस्त दो हज़ार बीस को एक सरपंच, छह अगस्त को एक और सरपंच, तेईस सितंबर को ब्लॉक परिषद के अध्यक्ष, उनतीस अक्टूबर को फिर से तीन बीजेपी नेताओं को मौत के घाट उतार दिया गया। जबकि इस साल उनतीस मार्च को एक सरपंच की हत्या के बाद दो जून की रात को राकेश पंडिता की हत्या की गई।
आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटने के बाद से ही पाकिस्तान जम्मू कश्मीर का माहौल बिगाड़ने की हर संभव कोशिश करता है, लेकिन नए बदलाव के साथ जम्मू कश्मीर तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ चला है। लोकतंत्र में लोगों की बढ़ती आस्था देखकर आतंकी बौखला गए हैं और इसीलिए वो जनप्रतिनिधियों पर हमले कर रहे हैं।
एक कहावत है, तू डाल डाल मैं पात पात। यूपी में योगी सरकार ने अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए पुलिस को पूरी छूट दे रखी है, लेकिन कई अपराधी ऐसे हैं जो पुलिस के चंगुल से बच निकलते हैं। हद तो तब हो गई जब कानपुर में पच्चीस हजार का इनामी बदमाश को भरी दोपहरिया लोग छुड़ा ले गए।
ये सुनकर भी अजीब लगता है, लेकिन इस पूरे वाकये का एक वीडियो वायरल हुआ है जिसकी वजह से इस पर यकीन करना ही होगा। ये जो हंगामे की तस्वीर आप देख रहे हैं, ये कानपुर के नौबस्ता के आकर्षण गेस्ट हाउस के सामने की है। बताया गया कि नौबस्ता में एक बीजेपी नेता नारायण सिंह के जन्मदिन की पार्टी में शामिल होने कुख्यात बदमाश मनोज सिंह पहुंचा था। पुलिस को जिस बदमाश की लंबे वक्त से तलाश थी उसका सुराग मिला तो पुलिस ने उसे पार्टी में शामिल होने से पहले एक गेस्ट हाउस के बाहर दबोच लिया। सादे कपड़े में घात लगाए बैठे पुलिस वालों ने जबरन उसे पुलिस की जीप में चढ़ाया। चूंकि ये सारा घटनाक्रम गेस्ट हाउस के बाहर चल रहा था, इसलिए पुलिस की कार्रवाई की भनक नेता और उसके समर्थकों को मिलते देर नहीं लगी। इससे पहले कि पुलिस की गाड़ी अपराधी मनोज सिंह को लेकर आगे बढ़ती, कुछ लोग रोकने के मकसद से गाड़ी के आगे बैठ गए।
जाहिर है इनका मकसद पुलिस की गाड़ी को रोकना था ताकि अपराधी मनोज सिंह को छुड़ाया जा सके, और ये अपने मकसद में कामयाब भी हो गए।
क्योंकि पुलिस की गाड़ी के आगे बैठने के बाद भीड़ को जमा होने का मौका मिल गया और आरोप है कि इसी दौरान खबर मिलते ही मनोज सिंह के समर्थकों के साथ ही नेताओं के समर्थक भी वहां पहुंच गए। कहा जा रहा है कि खुद नारायण सिंह भी मौके पर पहुंच गए। इस दौरान कुछ लोग पुलिस से बहस करते दिखे और जैसे ही पुलिस का ध्यान हटा, बड़ी संख्या में अपराधी मनोज सिंह को छुड़ाने वालों को अपने गलत मंसूबों को अंजाम देने का मौका मिल गया।
जैसे ही गाड़ी से इधर से पुलिस उनसे बातचीत करना शुरू की, तब तक पीछे से उस मुलजिम को इसके साथ ही लेके भाग गए।
भरी दोपहरी में सरेआम सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में कानपुर में जो कुछ हुआ उससे लोग हक्के बक्के रह गए। चूंकि मौके पर मौजूद कई लोगों ने इसका वीडियो भी बना लिया, इससे बात फैलते देर नहीं लगी।
बात जब बीजेपी नेताओं तक पहुंची तो कार्रवाई का फौरन ऐलान हो गया। अपराधी मनोज सिंह को छुड़ाने में कानपुर के जिला मंत्री नारायण सिंह का भी हाथ था। इसकी जानकारी होते ही कानपुर बीजेपी की जिला अध्यक्ष बीना आर्या ने मनोज सिंह को पार्टी से निष्कासित कर दिया और तीन सदस्यीय जांच समिति गठित कर दिया। जांच रिपोर्ट आने के बाद पार्टी ये रिपोर्ट अपने आला हाईकमान को भेजेगी ताकि कार्रवाई की जा सके।
बलात्कार केस में जेल में बंद राम रहीम को जब इलाज के लिए रोहतक के पीजीआई अस्पताल में लेकर आया गया तो कुछ देर के लिए सैकड़ों मरीजों पर मुसीबत आन पड़ी। आरोप है कि राम रहीम जब तक अस्पताल में रहा, कई मरीजों को अस्पताल के भीतर जाने से रोक दिया गया। आरोप ये भी है कि कई गंभीर मरीज अस्पताल तक पहुंचने के बावजूद इलाज के लिए अस्पताल की चौखट पर ही बैठे रहे।
जो तस्वीरें सामने आई हैं उसमें भी बड़ी संख्या में मरीज अस्पताल के बाहर इंतजार करते नजर आए। काफी देर तक इंतजार के बाद जब लोगों का धैर्य जवाब देने लगा तो कुछ लोग अस्पताल के अंदर जाने की कोशिश करने लगे। हालांकि इन लोगों को गेट पर बड़ी संख्या में मौजूद पुलिस वालों ने रोक दिया।
कौन रोक देगा भाई, सुबह छह बजे आन के खड़े हुए थे।
इस दौरान पुलिस वाले बेहद चौकन्ना नजर आए।
लोगों को अस्पताल में जाने से क्यों रोका जा रहा था, ये किसी की समझ में नहीं आ रहा था। अटकलों का बाजार गर्म था, लेकिन तभी अस्पताल के अहाते में खड़ी एक गाड़ी ने अपनी तरफ सबका ध्यान खींचा।
पुलिस के कड़े पहरे में नजर आने वाली इस गाड़ी के पीछे जो शख्स नजर आया उसे पहचानते लोगों को देर नहीं लगी। बलात्कार केस में सजा काट रहा राम रहीम गाड़ी में बैठता दिखा। बताया गया कि हरियाणा के सुनारिया जेल में बंद राम रहीम को पेट दर्द के बाद इलाज के लिए लाया गया था। इलाज कराने के बाद राम रहीम को पुलिस का काफिला वापस जब अस्पताल से बाहर लेकर चला गया, उसके बाद ही मरीजों को अंदर जाने की इजाजत दी गई।
आज दिक्कत यही हुई कि एक डेढ़ घंटा डोर बंद था। अब कह रहे हैं कोई अंदर आया हुआ था, बाबा बाबा कोई राम रहीम होगा। अब वो आया था, उसके चक्कर में और जनता बाहर खड़ी कर रखी थी।
राम रहीम के कारण आध घंटा बाहर वेट करना पड़ गया।
राम रहीम अपनी करनी की सजा भुगत रहा है। दो साध्वियों से बलात्कार के मामले में उसे जेल में सजा भुगतनी पड़ रही है। हालांकि उसे इलाज के लिए अस्पताल लाया गया था, ये उसका अधिकार भी है, लेकिन एक कैदी के लिए बाकी मरीजों को परेशान करना कितना उचित है। और लोगों की यही शिकायत है कि एक मुजरिम के लिए उन्हें इलाज के लिए इतना इंतजार करना पड़ा।
C B S E board की तरह उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने भी बारहवीं की परीक्षाएं रद्द कर दी हैं। कोरोना महामारी के मद्देनजर यूपी सरकार ने यह फैसला लिया है। दरअसल योगी आदित्यनाथ की अगुवाई में एक बैठक हुई और इस बैठक में परीक्षाओं को रद्द करने का फैसला लिया गया। यानी अब सी बी एस ई बोर्ड की तरह यूपी बोर्ड में भी बच्चों को बिना परीक्षा के पास करना होगा।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अगुवाई में गुरुवार को कोरोना पर बनी टीम नाइन की एक बैठक हुई। डिप्टी सी एम और माध्यमिक शिक्षा मंत्री दिनेश शर्मा भी इस बैठक में शामिल हुए।
यूपी बोर्ड की दसवीं कक्षा की परीक्षाएं पहले ही रद्द की जा चुकी हैं। ऐसे में बारहवीं कक्षा के बच्चों का रिजल्ट भी अब उसी फॉर्मेट में तैयार किया जाएगा जिस फॉर्मेट से दसवीं कक्षा के बच्चों का रिजल्ट तैयार किया जा रहा है।
यूपी में इस साल कुल छब्बीस लाख नौ हजार पांच सौ एक छात्रों को बारहवीं की परीक्षा देनी थी, लेकिन कोरोना कारण अब बच्चे बिना परीक्षा पास होंगे। बच्चों का प्री बोर्ड परीक्षा में प्रदर्शन देखा जाएगा, साथ ही ग्यारहवीं कक्षा की फाइनल परीक्षा के आधार पर फैसला लिया जाएगा। यदि किसी बच्चे ने प्री बोर्ड परीक्षा नहीं दी हो तो दसवीं ग्यारहवीं के रिजल्ट के आधार पर उन्हें ग्रेड देकर पास कर दिया जाएगा।
यूपी बोर्ड दुनिया का सबसे बड़ा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है, यानी कि दुनिया के किसी भी बोर्ड में इतने बच्चे नहीं पढ़ते जितने यूपी बोर्ड में पढ़ते हैं। ऐसे में जब सी बी एस ई ने बारहवीं की परीक्षाएं रद्द की थी तभी से कयास लगाए जा रहे थे कि यूपी सरकार भी ऐसा ही फैसला ले सकती है, क्योंकि कुछ दिन पहले ही सी एम योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट करके केंद्र के इस फैसले को सही ठहराया था।
गाजियाबाद के डासना देवी मंदिर में उस वक्त सनसनी फैल गई जब मंदिर के सेवादारों ने दो संदिग्धों को धारदार हथियारों के साथ दबोच लिया। मंदिर के सेवादारों का आरोप है कि मंदिर के महंत यति नरसिंहानंद सरस्वती की हत्या करने के इरादे से दोनों आरोपी बुधवार रात नौ बजे मंदिर में घुसे थे। बताया जा रहा है कि दोनों आरोपी महाराष्ट्र के नागपुर के रहने वाले हैं और दोनों आरोपियों के पास महंत की पूरी एक्टिविटी की डिटेल थी।
गाजियाबाद से सटे डासना इलाके का ये वही मंदिर है जो कुछ दिन पहले सुर्खियों में आया था। इस मंदिर के सेवादार पर पानी पीने आए दूसरे धर्म के एक बच्चे को पीटने का आरोप लगा था, जबकि पीटने वाले का आरोप था कि बच्चा चोरी के इरादे से मंदिर में घुसा था। उसी घटना के बाद महंत यति नरसिंहानंद सरस्वती भी सुर्खियों में आए थे, जो अपने तीखे बयानों के लिए जाने जाते हैं। मंदिर के सेवादारों ने इस मामले में एफ आई आर दर्ज कराई है। हत्या के प्रयास करने वाले पहले आरोपी का नाम विपुल विजयवर्गीय है, जबकि दूसरे आरोपी ने नाम मंदिर के गेट पर काशी गुप्ता बताया था, लेकिन कड़ाई से पूछताछ में काशी गुप्ता का असली नाम कासिफ निकला। मिली जानकारी के मुताबिक विपुल और कासिफ जीजा साला हैं। मंदिर में घुसने के बाद शक होने पर सेवादारों ने मंदिर परिसर में दोनों को पकड़ा था। तलाशी में दोनों के पास सर्जिकल ब्लेड और तरल भरी कुछ शीशियां मिली। आरोप है कि ये दोनों महंत की हत्या के इरादे से मंदिर में घुसे थे। महंत की हत्या के इरादे से आए दोनों आरोपी नागपुर के बताए जाते हैं।
सवाल यह है कि ये दोनों आरोपी क्या पहले भी गाजियाबाद के डासना आ चुके हैं? इन दोनों आरोपियों के पास महंत की पूरी एक्टिविटी की डिटेल कहां से आई? इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड कौन है? क्योंकि पंद्रह दिन पहले पुलिस ने एक ऐसे आतंकी को गिरफ्तार किया था जो श्रीनगर से दिल्ली केवल महंत की हत्या करने के लिए आया था।
यति नरसिंहानंद सरस्वती कट्टरपंथियों और आतंकियों के खिलाफ तीखे बयानों के लिए सुर्खियों में आए थे। इस घटना पर महंत ने कहा कि पुलिस जांच ठीक से होनी चाहिए।
अगर मैं यहां होता तो मैं इन्हें बताता कि सर्जिकल ब्लेड और साइनाइड लेकर घुसने वालों का क्या अंजाम होना चाहिए।
यति नरसिंहानंद सरस्वती पहले भी इस्लामिक जिहाद के खिलाफ काफी विवादास्पद बयान देते रहे हैं और इसीलिए उनके समर्थक कट्टरपंथियों से उनकी जान को खतरा बताते हैं।
मंदिर के अंदर भारी संख्या में पुलिस बलों को तैनात कर दिया गया है। मंदिर के अंदर आने वाले प्रत्येक श्रद्धालुओं पर पुलिस की पैनी नजर है। पुलिस लगातार दोनों आरोपियों से पूछताछ कर रही है और पुलिस का दावा है कि जल्द ही पूरे मामले की सच्चाई सबके सामने होगी।
वैक्सीन लगवाने से मौत की अफवाह ने फैलाया खौफ। उत्तर प्रदेश के मेरठ में कुछ गांव में लोग न तो टीका लगवा रहे हैं, न सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं और न ही मास्क पहन रहे हैं। लोगों ने जानबूझकर खुद को कोरोना वायरस के हवाले छोड़ दिया है। लोगों में इतनी लापरवाही क्यों है और किसने लोगों में वैक्सीन से मौत की अफवाह फैलाई है?
यूपी के मथुरा जिले में चौकीपुरा गांव के लोग कोरोना से नहीं बल्कि कोरोना की वैक्सीन से डर रहे हैं। वायरस का खौफ गुल है जबकि लापरवाही फुल है। टीके को लेकर गांव वालों के खौफ और वायरस को लेकर लापरवाही की वजह आपको हैरान कर देगी। चौकीपुरा गांव के लोगों का दावा है कि पास के ओल कस्बे में दो तीन लोगों ने टीका लगवाया, जिसके बाद उनकी मौत हो गई। तब से लोगों में यह डर बैठ गया कि वैक्सीन लगवाने के बाद जान को खतरा है, जबकि गांव वालों ने मौत की असली वजह जानने की कोशिश ही नहीं की।
अरे स्वस्थ आदमी क्यों लगवावे साहब, हम हम तो गिलोय को क्वाथ पी लें, अपने आयुर्वेदिक दवाई ले लें, अपने फिर ये।
क्यों नहीं लगवा?
भाई ओल में तीन आदमी मर गए यार वैक्सीन से।
मथुरा के चौकीपुरा गांव में इकतीस मई को अठारह सौ लोगों की आबादी वाले गांव में टीकाकरण के लिए जब स्वास्थ्य विभाग की टीम पहुंची तो उनका सामना लोगों के दिलों में घर कर चुकी अफवाह से हुआ। इस गांव के आसपास भी कई ऐसे गांव हैं जहां लोगों में वैक्सीन को लेकर इतनी तरह की अफवाह है कि टीकाकरण ना के बराबर चल रहा है।
टीकाकरण के बाद सभी देश अनलॉक की तैयारी कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले के चौकीपुरा गांव में पैंतालीस साल से अधिक उम्र के सिर्फ दस लोगों ने टीका लिया है। बच्चे, महिला और बुजुर्ग सभी कोरोना नियमों की अनदेखी कर रहे हैं और एक दूसरे की जिंदगी को खतरे में डाल रहे हैं।
गांव में टीके को लेकर अफवाहों ने ऐसा जोर पकड़ा कि सामान्य लोग तो दूर, ओल कस्बे में प्रधान ने ही टीका नहीं लगवाया।
यूं विश्वास ना है, हमारे यहाँ ओल में श्री चंद को नाथी लगवाई और तीसरे दिन मर गो, बिल्कुल स्वस्थ वैसे। यूं लोग और डर रहे हैं, दो तीन लगवाई और दो तीनों खत्म है।
वैक्सीनेशन को लेकर अब प्रशासन के सामने दोहरी चुनौती है। टीकाकरण से पहले लोगों में टीके को लेकर चल रही अफवाहें दूर करनी होंगी, तब वैक्सीन का अभियान रफ्तार पकड़ सकेगा।
हैरानी की बात है कि टीके को लेकर देश के कई ग्रामीण इलाकों में अलग अलग अफवाहें फैल रही हैं। मथुरा के कई गांव में लोग टीके को नकली बता रहे हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि लोगों को ये समझाना होगा कि टीका वायरस को रोकने के लिए बहुत ही जरूरी है। इसलिए टीका लगवाइए, क्योंकि ये जान के लिए खतरा नहीं, आपके लिए सुरक्षा का कवच है।
कोरोना पॉजिटिव एक महिला ने अजीबोगरीब कदम उठाया, जहां इस महिला ने जानबूझकर अपनी बहू को गले लगाया ताकि वो भी कोरोना की चपेट में आ सके। महिला को ये शिकायत थी कि कोरोना होने के कारण उसे आइसोलेशन में रखा जा रहा है और उससे कोई मिलता भी नहीं है।
सास ने कहा कि मेरे मरने के बाद तुम सुखी रहना चाहते हो। ऐसा कहकर बुजुर्ग महिला ने बहू को गले लगा लिया, जिससे बहू भी कोरोना की चपेट में आ गई। ये मामला तेलंगाना के सोमरीपेटा गांव का है। दरअसल कोरोना की चपेट में आने वाली बुजुर्ग महिला को घर के एक कमरे में आइसोलेट कर दिया गया था। कोरोना संक्रमण से डरे परिवार के लोगों ने भी महिला से मिलना बंद कर दिया था। इसी बात से नाराज सास ने बहू को जबरन गले लगा लिया।
बहू को पॉजिटिव पाए जाने के बाद सोमरीपीटा गांव में उसे घर से बाहर निकाल दिया गया। बहू ने यह बताया कि आइसोलेशन में होने के बावजूद सास को खाना समय समय पर दिया जाता था, लेकिन सिर्फ इसलिए कि उसे अलग रखा गया है, सास नाराज हो गई और खाना देने पहुंची बहू को गले लगा लिया, जिससे वो भी पॉजिटिव हो गई।
प्रेमिका की शादी में प्रेमी को आपने महिला बनकर शादी में शामिल होने के कई किस्से सुने होंगे। ग्रामीण इलाकों में भी पुरुष महिला बनकर नाच गाना करते हैं। ऐसा ही एक मामला भदोही से सामने आया है, जहां कारणों का कुछ पता नहीं चल रहा, लेकिन यहां भी मामला पुरुष का महिला बनकर शादी में शामिल होने का है।
और जैसे ही इस लड़के की पोल खुली, घर वालों ने उसे घेर लिया। लाल साड़ी, ब्लाउज और चूड़ियों में नजर आ रहे लड़के को देखकर हर कोई हैरान था। उसकी पहचान और इस हुलिये का मकसद जानने के लिए एक शख्स ने पूरा जोर लगा दिया, लेकिन लड़का भी अपनी जिद पर अड़ा दिखा। उसने आंचल से अपने मुंह को छुपाने में सारी ताकत झोंक डाली और आवाज बदलकर दावा करने लगा कि वो महिला ही है।
एक मिनट, जब मैं नहीं हूँ तो नहीं हूँ। तब हमारा खोला लड़की नहीं होता, मैं नहीं खोलूंगी। काहे बदे?
शर्माता ना।
घूंघट काहे ते रोबू का तो
पहचान जानने की ये जद्दोजहद लंबे समय तक जारी रही। वहां मौजूद कुछ लोगों ने इस पूरी घटना का वीडियो बना लिया। कुछ लोगों ने लड़के के पास मौजूद मोबाइल फोन से उसकी पहचान जानने का सुझाव दिया। घर वालों के हाथ जैसे ही लड़के का मोबाइल लगा, वो फोन लौटाने के बदले मुंह दिखाने की मांग करने लगा।
बताया गया कि शादी के समारोह में महिलाओं के बीच किसी अनजान को देखकर घर वालों को शक हुआ। एक महिला ने पीछे से इसके सिर पर हाथ रखा तो उसके नकली बाल बाहर आ गए। जैसे ही लड़के की पोल खुली, घर वालों के साथ ही कुछ मजे लेने वाले भी वहां पहुंच गए। इन्हीं में से एक आदमी ये पूछता सुनाई पड़ा कि आखिर वो पहनने के लिए साड़ी लाया कहां से?
कहां से लाए साड़ी?
लेकिन हर सवाल पर बार बार एक ही जवाब मिलता कि वो लड़का नहीं है।
जब मैं कह रहा हूँ मैं नहीं हूँ तो नहीं हूँ।
हालांकि जब कुछ लोग पुलिस को बुलाने और सौ नंबर पर फोन करने की बात करने लगे तो लड़के ने जिद छोड़ दी और उसका चेहरा दिख गया। चेहरा दिखाने के बाद लड़के ने दोबारा चेहरा साड़ी से छुपा लिया और लोगों से उसे जाने देने की मिन्नतें करने लगा।
जाने देंगे? हाँ, जाए जाए जाने दीजिए मुझे ज्ञान।
जब इस लड़के के फोन से लड़की वालों की किसी एक शख्स से बात हुई तो इसने अपना फोन छीन लिया। इसके बाद पुलिस को सौंपने के लिए घरवाले इसे बाहर सड़क पर ले आए। बताया गया कि आरोपी अपने एक साथी के साथ बाइक से फरार हो गया।
मौका मिलते ही लड़का तो अपने साथी के साथ भाग गया, लेकिन भागने के बाद भी कयासबाजी का दौर जारी है। इलाके के लोग एक दूसरे को चटकारे लेकर इसके बारे में बता रहे हैं और अटकलों का बाजार गर्म है।
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान और पाकिस्तान के सेना प्रमुख जनरल बाजवा अपनी सेना को एक प्रोफेशनल आर्मी कहते नहीं थकते, लेकिन अब पाकिस्तानी सेना का एक और घिनौना चेहरा सामने आया है। पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में एक मानवाधिकार कार्यकर्ता ने पाकिस्तानी सेना की पोल खोल दी है। पाकिस्तान की सेना पी ओ के में रहने वाले लोगों की ज़मीन पर जबरन कब्जा कर रही है और उनके ज़मीन पर बंकर बना रही है। यहाँ तक कि वो तो उन इस इलाके में रहने वाली महिलाओं के साथ बदसलूकी भी कर रहे हैं।
ये वीडियो इसी बात का सबूत है। पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर में रहने वाले मानवाधिकार कार्यकर्ता अमजद अयूब मिर्जा इस वीडियो में पाकिस्तानी सेना के अत्याचार की पूरी कहानी बता रहे हैं।
तमाम फेसबुक फ्रेंड को बहुत बहुत सलाम। ये देखें जनाब, ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि ये मश्कें कोई जा रही हैं फ़ौज की। आप देखें कि ये मेरा भाई का घर है और ये सामने पोस्ट, ये पोस्ट होती है या क्या होता है इनका टेंट वगैरह ये लगा हुआ है। और ये आप देख सकते हैं ये डिश पी पी आर की फिटिंग, आगे वॉश बेसन और बाथरूम का इंतज़ाम किया हुआ है इन्होंने अंदर, और पूरे डिटेल में सब कुछ रहने का बंदोबस्त किया हमारी ज़ाती मलकियत में।
ये है पाकिस्तानी सेना की हकीकत। पाकिस्तान की सेना के जवान पी ओ के में आबादी के बीच छिपकर सीज फायर तोड़ रहे हैं।
वीडियो में बताया गया कि पाकिस्तान की सेना सीमा के नजदीकी गांव में बसे लोगों पर जुल्म कर रही है। सेना के जवान शहरियों की जमीन पर कब्जा कर रहे हैं। बिना लोगों की इजाजत के उनकी जमीन पर सेना के टेंट लगा लिए गए हैं। साथ ही लोगों की जमीन पर जबरन बंकर तैयार किए गए हैं।
पी ओ के में मानवाधिकार का काम करने वाली संस्था से जुड़े कार्यकर्ता अमजद अयूब मिर्जा ने जो वीडियो भारतीय खुफिया एजेंसियों तक पहुंचाया है, उस वीडियो में ये बात तो साफ नहीं हो पा रही है कि ये वीडियो पी ओ के के किस इलाके का है, लेकिन इस वीडियो में ये ज़रूर साफ हो रहा है कि कैसे पाकिस्तानी सेना के जवान बंकर बनाने का काम कर रहे हैं। अयूब मिर्जा ने तो पाकिस्तानी सेना के जुल्मों की पूरी कहानी कह डाली है।
और इसके साथ ज़ाती मलकियत में ये एक और टेंट लगा हुआ है और ये ये भी ज़ाती मलकियत में टेंट लगा हुआ है और ये भी ज़ाती मलकियत में टेंट लगा हुआ है। और साथ में ये चार टेंट, ये इस टेंट की बैक साइड पे हैं, चार टेंट और लगे हुए हैं। जब मेरी इनसे बात हुई तो इन्होंने बोला जी कि हम दो दिन में चले जाएंगे। फिर मैं आया, फिर मैं वापस गया इनके पास, काफ़ी देर इनसे बात होती रही। इन्होंने कहा कि पाँच दिन में चलेंगे, चला जाएंगे। बात यह है कि जाने या न जाने की बात अलग है, लेकिन इनसे मैंने पूछा कि वो किसकी इजाज़त से आपने लगाया, ये ज़ाहिर है हमारी ज़ाती मलकियत है। तो इनके पास कोई जवाब नहीं था। और लिहाजा ये देखें, ये सीधी सीधी बदमाशी हो रही है।
अमजद अयूब मिर्जा की बात बेहद चौंकाने वाली है। उनका कहना है कि पाकिस्तान की सेना के सिपाही अक्सर उन इलाकों में घुसपैठ करते रहते हैं जहां परिवार हों और घर में महिलाएं और लड़कियां रहती हों। पाकिस्तानी सेना के जवान महिलाओं और लड़कियों को परेशान करते हैं। जाहिर है कि सरहदी इलाके में पाकिस्तान की सेना के जवानों का इस तरह बंकर बनाने के पीछे कोई नेक मकसद तो हो नहीं सकता। पाकिस्तानी सेना समझौते के बाद भी बार बार सीज फायर का उल्लंघन कर रही है। बुधवार और गुरुवार को भी पाकिस्तानी सेना ने सीज फायर तोड़कर घुसपैठ करने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तानी सेना अब घुसपैठ को अंजाम देने के लिए नया पैंतरा अपना रही है।
Activities that they are indulging in, that is the terror infrastructure which is there on the other side of the L C, the terrorists, that continues. And therefore there can be no slackening as far as we are concerned in our levels of preparedness or alertness.
Israel और हमास के बीच छिड़ी इस ग्यारह दिन की लड़ाई की तस्वीरें अभी तक दुनिया के जहन में ताजा हैं। हमास के रॉकेट रण के चलते गाजा शहर को तबाही झेलनी पड़ी, क्योंकि हमास भी आबादी के बीच अपने अड्डे बनाकर रॉकेट दाग रहा था।
दरअसल पाकिस्तान की सेना भी हमास की नकल कर रही है। पाकिस्तान के जवान भी सीमाई इलाके में हमास की तरह ही आबादी में ठिकाने बना रहे हैं और हमास की तरह ही आबादी की आड़ में फायर करने की साजिश रची जा रही है। ऐसे एक चाल से पाकिस्तान सेना कई साजिशों को अंजाम देने की फिराक में है। पाकिस्तान सेना की पोल खोलने वाले पी ओ के के मानवाधिकार कार्यकर्ता अयूब मिर्जा से News18 ने खास बात की।
तो ये बिल्कुल हमास की पॉलिसी अपना रहा है पाकिस्तान और हमास से इन्होंने सीखा है बल्कि और उसको ये अप्लाई कर रहे हैं पी ओ जे के में। तो ये लोगों के जो खेत हैं, लोगों के जो यार्ड्स हैं, फ्रंट यार्ड्स या जिसको हम वरांडा कहते हैं, गांव में जरा वरांडा शहरों से बड़ा होता है, इन्होंने तो उन पे कब्जा कर लिया और वहां पे ये गन्ने लगा रहे हैं। आप देखें ना, ये मैंने आपको भेजी है वीडियो, इसमें आपको नजर आएगा कि उन्होंने कैंप टेंट लगाए हुए हैं।
पाकिस्तान की सेना भले ही पी ओ के पर अपना दावा पेश करे, लेकिन वो पी ओ के की जनता को पाकिस्तान का नागरिक नहीं मानती। इसलिए आबादी की आड़ में सैन्य ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं और महिलाओं और बच्चों पर जुल्म किए जा रहे हैं।
पाकिस्तान की सेना और उनकी बॉर्डर एक्शन टीम आतंकियों की घुसपैठ कराने के लिए फायरिंग करती है, जिसके जवाबी कार्रवाई में उनको नुकसान उठाना पड़ता है। लिहाजा अब वो अपने बंकरों को रिहायशी इलाकों में बना रहे हैं ताकि भारतीय सेना की जवाबी कार्रवाई में वो झूठे आरोप लगा सके।
गोरखपुर में एक प्रेमिका का प्रेमी के घर में बैंड बाजा बारात ले जाने का एक अनोखा मामला सामने आया है। सेना में काम कर रहे इस लड़के के घर के बाहर घंटों ड्रामा हुआ तो लोग सकते में आ गए। पुलिस को जानकारी मिली तो पुलिस ने प्रेमिका को समझा बुझाकर घर वापस भेज दिया, लेकिन मामला अभी शांत नहीं हुआ है।
गोरखपुर के रामपुर रकबा में इस घर के बाहर मुनादी नहीं की जा रही। बताया जा रहा है कि एक प्रेमिका के प्रेमी के घर पहुंचने की धमक है। भले ही प्रेमिका ने शादी का जोड़ा ना पहन रखा हो, लेकिन उसने जो कुछ कहा डंके की चोट पर कहा।
मेरे साथ शारीरिक संबंध बनाया है, अब मुझसे शादी कौन करेगा? अगर मुझसे शादी नहीं करेंगे तो मैं इसी के घर मर जाऊंगी, इसके घर के ही सामने। नहीं तो मेरी शादी कराई जाए, मैं यहीं खुद मर जाऊंगी। नहीं तो।
बैंड बाजा और रिश्तेदारों को लेकर पहुंची लड़की का दावा है कि शादी का झांसा देकर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाया गया। अब अगर उसके साथ प्रेमी ने बेवफाई की तो वो जान दे देगी। मुमकिन है कि दबाव बनने पर फौरन शादी होने की सोच लेकर कथित प्रेमिका गाजे बाजे के साथ यहां पहुंची हो,
आरोप है कि जिससे रिश्ते की बात हो रही है, इस लड़के की कुछ दिनों पहले ही सेना में नौकरी लगी थी। हालांकि सेना में नौकरी लगने के बाद भी ये लड़की से मिलने आता रहता था, लेकिन कुछ दिनों पहले ये शादी से मुकर गया और जैसे ही लड़की को लड़के की कहीं और शादी होने की बात का मालूम चला तो उसका धैर्य जवाब दे गया।
घर के बाहर बिना किसी खबर के बैंड बाजा और बाराती के पहुंचने से लड़के वाले परेशान हो गए। लड़के की तरफ से एक महिला लड़की से बात करने पहुंची और इस दौरान दोनों के बीच कहासुनी भी हुई।
हाँ गए लानी बोलौले गए लानी उ तो कोने रिश्ता तो गए, उ तो हमहू पता बाटे आ तुहू पता बा।
हाँ बताई कौन रिश्ता गोल, हमको पता बाटा
दोस्ती रहल, प्यार रहल, लेकिन ई रीजन नहीं मालूम रहल, ई रीजन नहीं मालूम है। तू आज हमारे भैया पचास हजार के जुर्माना में तू फंसा सकते
ना मैडम, नहीं पता रखती कि हम पूरा धज्जियां उड़ा देना आप सब, ठीक बाटे, हमको नहीं पता रहो।
केहू के नहीं रहल। वही पति कहता नहीं आज कितना हिम्मत नहीं बना कि केहू के लड़की खेना लड़का के टच कर सकेला, समझ लू ना।
आज का हिम्मत नहीं करना कोनो लड़का कोनो लड़की के साथ सब कुछ कह के छोड़ दे।
जब तक लड़की नहीं करी तब तक लड़का टच नहीं करी।
जाहिर है इस विवाद में लड़के वालों की तरफ से लड़की को ही कसूरवार ठहराने की कोशिश की गई। हालांकि बात बढ़ी तो मामला पुलिस तक पहुंच गया। पुलिस इस मामले में लड़की पक्ष को लेकर थाने पहुंची और अपने स्तर पर इस मामले को सुलझाने का सुझाव दिया। पूरे विवाद में लड़की की तरफ से कुछ लोगों ने गवाही भी दी।
मेरे घर हमेशा आता जाता था, मेरे बहन से अफेयर था और हमेशा जाता आता था और दूसरा शादी कर रहा है। मेरी बहन बोल रही है मैं यहीं रहूँगी, उसी के साथ रहूँगी और कहीं नहीं जाऊँगी।
अब जब बात बिगड़ गई है तो लड़की ने लड़के पर पहले से कई केस दर्ज होने का दावा भी किया। लड़की ने इसी आधार पर सेना में अपने प्रेमी को नौकरी मिलने को भी चुनौती दे डाली।
शादी का झांसा देकर संबंध बनाने और मुकरने के कई मामले उजागर होते रहे हैं और ये मामला भी उनसे अलग नहीं है। हालांकि पुलिस ने लड़के के खिलाफ पहले से ही कोर्ट में दर्ज मामले को विचाराधीन बताकर इस पूरे मामले से पल्ला झाड़ लिया है और साथ ही दूसरी जगह जो शादी तय हुई है उसमें भी दखल देने से इनकार किया है। ऐसे में लड़की वालों को उम्मीद है कि सामाजिक स्तर पर ही ये मामला अब सुलझेगा।
मौलवी अब इबादत के साथ साथ कोरोना के खिलाफ जंग में भी शामिल हो गए हैं। एक ओर जहां पूरा देश वैक्सीन की किल्लत से जूझ रहा है, लोग लाइन में लगे हैं, वहीं हरियाणा के नूह में लोग वैक्सीन लेने से कतरा रहे हैं। और इसी कमी को दूर करने के लिए प्रशासन और स्वास्थ्य कर्मियों ने लिया है धार्मिक गुरुओं का सहारा। वैक्सीन मिशन में ये धार्मिक गुरु, मौलवी और स्वास्थ्य कर्मी कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं और लोगों को वैक्सीन के फायदे बता रहे हैं।
हरियाणा के नूह जिले के कुछ लोगों से जब यह सवाल पूछा गया कि उन्होंने कोरोना से बचने के लिए वैक्सीन लगवाई है या नहीं, तो सवाल सुनते ही लोग भाग खड़े हुए। नगीना इलाके में रहने वालों की लापरवाही देखिए, कैमरा देखते ही पॉलिथीन से नाक और मुंह ढककर उसे मास्क बना लिया। इन लोगों में वैक्सीन का इतना खौफ है कि वो किसी भी हाल में टीका लगवाने को तैयार नहीं है।
एक दो जगह पे जो है फलाने जो है वैक्सीनेशन कराया था और उसकी मौत हो गई।
तो इस कारण जो है समाज के अंदर भी खौफ है।
वैक्सीन ना झिल रही लोगों पर, लगने के बाद ना झिल रही, इससे डेथ हो जाती है दो चार दिन में, पाँच दिन में, छः दिन में, ऐसे दस पाँच केस आया भी यहाँ सामने।
वैक्सीन का खौफ लोगों में इस कदर समाया है कि इसका सीधा असर वैक्सीनेशन अभियान पर पड़ रहा है। स्वास्थ्य विभाग की टीम वैक्सीन लेकर गांव में जाती है, लेकिन लोग वैक्सीन लगवाने से इनकार कर देते हैं, लिहाजा इन्हें वैक्सीन वापस लेकर लौटना पड़ता है। पिछले तीन दिनों की ही बात करें तो चार सौ दस लोगों के लिए दी गई डोज में से एक भी वैक्सीन नहीं लगाई जा सकी। नगीना की कुल आबादी करीब एक लाख है और इसमें बयालीस गांव शामिल हैं, लेकिन सोलह जनवरी से शुरू हुए वैक्सीनेशन अभियान में अब तक यहां सिर्फ दो हज़ार एक सौ सतासी लोगों को ही वैक्सीन लग सकी है और यह आंकड़ा महज दो फीसदी ही है।
गलत मैसेज दे रखा है, न्यूज़ के ऊपर डाल रखा है भाई इससे लोगों को ये नुकसान होता है, दो महीने में जो इससे नुकसान होना शुरू हो जाता है, लोग मर जाता है। ऐसा कुछ नहीं, अच्छी चीज़ है और कोरोना से बचाव की चीज़ है, इसीलिए हमें खुद को भी लगवाना है और अपने सारे परिवार को भी लगवाना है।
जिन इलाकों में मुस्लिम आबादी ज्यादा है वहां पर मौलवियों को यानी धर्म गुरुओं को साथ लिया जा रहा है। होता यह है कि जब भी स्वास्थ्य अभियान चलाया जाता है तो लोगों में तरह तरह के भ्रम पैदा होते हैं और वो कतराने लगते हैं। स्वास्थ्य विभाग के साथ धर्म गुरुओं की ये मुहिम अब रंग भी ला रही है।
जो लोग वैक्सीन लगवाते हैं उसको दो महीने के अंदर बीमारी शुरू हो जाती है और उसके बाद धीरे धीरे मौत होती जाती है, इसलिए कुछ डरा हुआ है। आज हमें पता चला है, डॉक्टर ने बताया, हम इंशाल्लाह लगवाएंगे।
सारी अफवाहें वो सच मान चुके हैं हम। ये वैक्सीन लगवाने से दो महीना बाद मौत हो जाती है, तो घर वालों में भी यही डर पैदा हुआ पड़ा है। लेकिन अब पता पड़ा है कि वैक्सीन लगवाने से फ़ायदा होता है, तो इस वजह से हम भी लगवाएंगे।
कोरोना की दूसरी लहर के बाद ज्यादातर लोगों को वैक्सीन की जरूरत और अहमियत समझ में आ गई, लेकिन इस दिशा में अभी बड़ी चुनौती बाकी है।
कोरोना के इस दौर में धार्मिक स्थल बंद हैं, लेकिन इन धार्मिक गुरुओं का अपने अपने इलाके में लोगों में बहुत ज्यादा प्रभाव रहता है। होता यह है कि जब वैक्सीनेशन टीम फील्ड में जाती है तो उसको हमले का सामना करना पड़ता है, लेकिन अब जब धार्मिक गुरु इस तरीके की अपील कर रहे हैं तो ये उम्मीद की जा रही है कि लोग उनकी बात सुनेंगे और वैक्सीनेशन ड्राइव में हिस्सा लेंगे।
कोरोना वायरस बनाने का इल्जाम झेल चुका चीन अब क्या दुनिया को नया झटका देने वाला है? क्या चीन अपना सूरज बनाएगा? सुनकर विश्वास नहीं होता ना, लेकिन ये वो सच है जिसने दुनिया की नींद उड़ा रखी है। दावा ये है कि चीन ने अपना एक आर्टिफिशियल सूरज बना लिया है जो असली सूरज से दस गुना ज्यादा ताकतवर है। चिंता की बात यह है कि ये सूरज हाइड्रोजन बम की तकनीक से बनाया गया है।
चीन के कृत्रिम सूरज का तापमान सिर्फ सौ सेकंड में सोलह करोड़ डिग्री सेल्सियस के करीब पहुंच जाता है। इस दावे के साथ चीन जब सामने आया तो दुनिया हैरान रह गई। जिस सूरज की गर्मी से संसार चलता है उससे भी दस गुना ज्यादा ऊर्जा वाला सूरज चीन ने तैयार कर लिया है। यह बात सुनने में अजीब लग सकती है, लेकिन डेली मेल की खबर के मुताबिक यह दावा सच है।
कृत्रिम सूर्य को जमीन पर बना पाना एक बहुत बड़ा लक्ष्य है और चीन को हाल ही में मिली ये सफलता मुख्य लक्ष्य की ओर एक महत्वपूर्ण कदम है। साथ ही ये एक महत्वपूर्ण और बड़ी वैज्ञानिक उपलब्धि है। तो मैं कहूँगा कि ये सफलता एक मुख्य लक्ष्य की ओर एक महत्वपूर्ण, छोटा लेकिन बहुत महत्वपूर्ण कदम है।
चीन के अनहुई प्रांत में एक न्यूक्लियर रिएक्टर है, H L two M tokamak. इसी रिएक्टर में कृत्रिम सूरज बनाया गया है। आर्टिफिशियल सूरज में लगे न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर ने जैसे ही काम करना शुरू किया तो विश्व रिकॉर्ड बन गया, क्योंकि धरती पर अब तक कोई देश इतना तापमान पैदा नहीं कर पाया जितनी गर्मी चीन के रिएक्टर के जरिए पैदा होने का दावा किया गया है। इस रिएक्टर से निकलने वाली गर्मी और पावर की वजह से ही इसे आर्टिफिशियल सूरज कहा जा रहा है। इस आधुनिक रिएक्टर को पहली बार दो हज़ार बीस में स्टार्ट किया गया था। रिएक्टर में न्यूक्लियर फ्यूजन की तकनीक का इस्तेमाल किया गया, वही तकनीक जिससे हाइड्रोजन बम बनाया जाता है। पहली बार इस रिएक्टर ने सौ सेकंड के लिए दस करोड़ डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान पैदा किया था, लेकिन मई दो हज़ार इक्कीस में चीन के इस न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर ने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया। इस रिएक्टर में ताकतवर मैग्नेटिक फील्ड यानी चुंबकीय क्षेत्र का इस्तेमाल गर्म प्लाज्मा को फ्यूल करने और पंद्रह करोड़ डिग्री सेल्सियस के तापमान तक पहुंचाने के लिए किया जाता है, जो सूरज की कोर से दस गुना ज्यादा गर्म है।
Nuclear fusion, stable nuclear fusion जो लगातार चल सके और जिससे बिजली पैदा की जा सके है, मैं समझता हूँ अभी हम उससे कम से कम एक दशक पीछे हैं। चीन को वहाँ तक पहुँचने में भी समय एक कम से कम एक से दो दशक का समय लगेगा। ये बहुत जटिल टेक्नोलॉजी है।
ये न्यूक्लियर सेंटर चीन का सबसे अत्याधुनिक एक्सपेरिमेंटल डिवाइस होगा। वैज्ञानिकों की माने तो इससे ताकतवर ऊर्जा का स्रोत तैयार किया जा सकता है, जिसके कारण आने वाले दिनों में चीन को ईंधन के लिए दूसरे देशों पर निर्भर भी नहीं रहना पड़ेगा। साथ ही इस रिएक्टर के जो वैज्ञानिक हैं उनका ये मानना है कि आने वाले दिनों में चीन इसके कारण एक ताकतवर ऊर्जा का स्रोत बनकर तैयार होगा।
न्यूक्लियर फ्यूजन से ही सूरज को ऊर्जा मिलती है। इसकी वजह से ही ऐसा प्लाज्मा पैदा होता है जिसमें हाइड्रोजन के आइसोटोप्स आपस में फ्यूज होकर हीलियम और न्यूट्रॉन बनाते हैं। शुरुआत में रिएक्शन से गर्मी पैदा होती है, इसके लिए ईंधन की खपत होती है, लेकिन एक बार रिएक्शन शुरू हो जाने के बाद फिर रिएक्शन की वजह से ऊर्जा लगातार पैदा होने लगती है। चीन के प्रोपेगेंडा मीडिया ग्लोबल टाइम्स ने दावा किया है कि चीन के वैज्ञानिक दो हज़ार छह से ही छोटे न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर बनाने की कोशिश में लगे हुए थे और पंद्रह सालों के बाद उसे इतनी बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। चीन के अलावा कृत्रिम सूरज बनाने की होड़ में फ्रांस भी लगा हुआ है। फ्रांस में भी न्यूक्लियर फ्यूजन पर काम जोरों से चल रहा है। बताया जा रहा है कि फ्रांस का ये प्रोजेक्ट दो हज़ार पच्चीस में पूरा हो सकता है, लेकिन फ्रांस के अलावा दक्षिण कोरिया भी के स्टार के जरिए कृत्रिम सूरज बनाने में कामयाब हुआ है, जिससे बीस सेकंड के लिए दस करोड़ डिग्री सेल्सियस का तापमान पैदा कर चुका है।
चीन के कृत्रिम सूरज बनाने के दावे ने दुनिया को चिंता में डाल दिया है। बताया ये जा रहा है कि रिएक्टर ने सिर्फ सौ सेकंड में सोलह करोड़ डिग्री तक का तापमान तैयार कर दिया और अब वैज्ञानिक कोशिश कर रहे हैं इस ऊर्जा को लंबे समय तक बरकरार रखने के लिए। अगर ऐसा होता है तो दुनिया के लिए ये बड़ा झटका होगा और कुदरत से होड़ लगाने की इस कोशिश में दुनिया को भी नुकसान झेलना पड़ सकता है।
घोटालों की आंच ने लालू यादव और उनके करीबियों का पीछा अब तक नहीं छोड़ा है। पहले चारा घोटाले के मामले में लालू यादव को गिरफ्तार किया गया, तो अब उनके करीबी और आर जे डी सांसद एडी सिंह को भी फर्टिलाइजर घोटाले के मामले में गिरफ्तार कर लिया गया है। एडी सिंह यानी अमरेंद्र धारी सिंह मोना, जिनके ऊपर भारत सरकार को करोड़ों रुपए का चूना लगाने का आरोप है।
आर जे डी के राज्यसभा सांसद अमरेंद्र धारी सिंह पटना के जमींदार परिवार से आते हैं। उनकी गिरफ्तारी जिस फर्टिलाइजर घोटाले में हुई है, उसे लेकर ई डी ने कई जगह छापे मारे। अमरेंद्र धारी सिंह को दिल्ली की डिफेंस कॉलोनी से गिरफ्तार किया गया है। ई डी ने मुंबई, दिल्ली और हरियाणा समेत तेरह ठिकानों पर छापा मारा। ई डी की टीम अमरेंद्र धारी सिंह से खाद घोटाले को लेकर पूछताछ कर रही है। अमरेंद्र सिंह पर इफ्को और इंडिया पोटाश लिमिटेड से जुड़े कथित खाद घोटाले का आरोप है। खाद घोटाले के आरोप में पिछले महीने केस दर्ज हुआ था।
जांच एजेंसियों के मुताबिक दुबई स्थित जिस कंपनी पर फर्टिलाइजर घोटाले का आरोप है, उस कंपनी में ईडी सिंह का नाम बतौर सीनियर मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर दर्ज है। इसके अलावा रियल एस्टेट समेत तेरह देशों में इनका फर्टिलाइजर और केमिकल इंपोर्ट का भी व्यापार है। ईडी सिंह की गिरफ्तारी ने बिहार की सियासत में भूचाल ला दिया है।
भूमिहार नेता एडी सिंह की गिरफ्तारी के बाद से बिहार में सियासी हलचल बढ़ गई है। आर जे डी और कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया कि वो केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल करके विपक्ष के लोगों की आवाज दबाना चाहती है। वहीं बी जे पी ने यह कहते हुए पलटवार किया कि जो घोटाला करेगा उसे सजा भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए।
आर जे डी सांसद एडी सिंह को लालू परिवार का बहुत करीबी माना जाता है। खबर है कि उन्हें पिछले साल राज्यसभा भेजने का फैसला रातों रात हुआ था। खुद तेजस्वी यादव ने अपनी पार्टी के उम्मीदवार का नाम बदलकर एडी सिंह का नाम उम्मीदवार के तौर पर दर्ज कराया।
मुंबई में कोरोना के कहर के बीच जारी लॉकडाउन में बेवजह घर से बाहर निकलना एक्टर टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी को महंगा पड़ गया। मुंबई पुलिस ने उनके खिलाफ केस दर्ज कर लिया, जिसकी जानकारी बड़े ही रोचक अंदाज में दी गई। मुंबई पुलिस ने इससे जुड़ा एक ट्वीट किया, जिसमें दोनों एक्टर्स का नाम तो नहीं लिखा, बल्कि उनकी फिल्मों के नाम की मदद से उनकी तरफ इशारा कर दिया।
बेफिक्रा भी होना जरूरी है, बेफिक्री में होना जरूरी, थोड़ी बेईमानियां हो दूर परेशानियां हो, जाके दुनिया से कह दो जरा।
फिल्मों में बेफिक्री से हीरोपंती दिखाने के लिए जाने जाने वाले एक्टर टाइगर श्रॉफ और उनकी को एक्टर दिशा पाटनी से जुड़ा मुंबई पुलिस का ट्वीट सुर्खियों में आ गया है। ये ट्वीट टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी पर की गई कानूनी कार्रवाई को बताने के लिए किया गया है, लेकिन खास बात यह रही कि इसमें दोनों एक्टर का सीधा नाम न लेते हुए उनकी फिल्मों के नाम का सहारा लिया गया। मुंबई पुलिस ने ट्वीट में लिखा कि वायरस के खिलाफ जारी वॉर में बांद्रा की सड़कों पर मलंग होना दो एक्टर्स को महंगा पड़ गया। पुलिस ने उन पर I P C की धारा एक सौ अट्ठासी और चौंतीस में बांद्रा पुलिस स्टेशन में केस दर्ज किया है। हम मुंबई के लोगों से अपील करते हैं कि कोरोना के नियमों से समझौता करने वाली बेकार की हीरोपंती से दूर रहें। दावा किया गया कि मंगलवार को टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी मुंबई के बांद्रा में पाबंदी के बावजूद ड्राइव पर निकले थे, जिन्हें पुलिस ने पकड़ लिया और उनसे पूछताछ के बाद उन पर केस दर्ज कर लिया गया।
वॉर, मलंग और हीरोपंती तीनों ही टाइगर श्रॉफ और दिशा पाटनी की फिल्मों के नाम हैं, जिसका इस्तेमाल करते हुए मुंबई पुलिस ने दोनों के खिलाफ दर्ज केस की जानकारी तो लोगों को दी ही, साथ ही एक पंथ दो काज करते हुए लोगों से कानून के दायरे में रहने और नियमों को ना तोड़ने की नसीहत भी दे डाली, जिसकी वजह से उस ट्वीट ने चंद घंटों में ही सुर्खियां बटोर ली।
पाकिस्तान की इमरान सरकार पी ओ के में किसी को भी अपनी आवाज उठाने का मौका नहीं देती और जब जब वहां पर ऐसा हुआ है तो पाकिस्तान की सेना ने उन्हें कुचलने की हर कोशिश की है, लेकिन इस बार लगता है कि दाव उल्टा पड़ गया है। दरअसल हुआ यह है कि गिलगिट में हजारों की तादाद में सरकारी कर्मचारियों ने अपनी आवाज बुलंद की है।
के काम करता है और हम सब।
ये तस्वीरें इस बात की गवाही हैं कि पी ओ के के गिलगित में क्या हो रहा है, वहां के हालात क्या हैं और वहां क्यों गदर मचा हुआ है। असल में यहाँ हजारों की तादाद में सरकारी कर्मचारी अपनी जायज मांगों को लेकर सड़कों पर उतरे हैं। खबर है कि करीब पच्चीस सरकारी महकमे ऐसे हैं जिनमें काम करने वाले तमाम कर्मचारियों ने दफ्तर जाने के बजाय सरकार के खिलाफ झंडा बुलंद किया है। पी ओ के के गिलगित में इस समय गदर जैसे हालात हैं। यहाँ तमाम सरकारी कर्मचारियों ने गुरुवार को हड़ताल कर दी।
खबर है कि पच्चीस सरकारी महकमों के करीब बावन हजार कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर सरकार के खिलाफ मोर्चा निकाला और सरकार के नुमाइंदों का घेराव किया।
गिलगिट बाल्टिस्तान का इलाका स्क्वायर किलोमीटर के हिसाब से स्विट्जरलैंड के करीब दो गुना है और उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत भी। एक बात ये कि पाकिस्तान हुक्मरान और चीन की नज़र भी इस इलाके पर लगातार बनी रहती है और लगातार गिलगिट बाल्टिस्तान के लोग इस बात का विरोध करते रहे हैं कि वो पाकिस्तान के साथ किसी भी तरह का संबंध नहीं रखना चाहते हैं और यही वजह है कि पाकिस्तान हर मुमकिन कोशिश करता है कि वहां उठ रही हर आवाज़ को किसी भी कीमत पर दबा दिया जाए।
गिलगित बाल्टिस्तान तकनीकी रूप से जम्मू कश्मीर का इलाका है, लेकिन चार नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से पाकिस्तान के कब्जे में है, जहां पाकिस्तान की सरकार और पाकिस्तान की सेना के जुल्मों सितम के खिलाफ लोग अक्सर सड़कों पर उतर आते हैं। सरकारी कर्मचारियों की ये हड़ताल उसी सिलसिले का एक हिस्सा माना जा रहा है। अपनी मांगों को लेकर गिलगित में सरकारी कर्मचारी और उनके समर्थक गुरुवार को न सिर्फ सड़कों पर उतरे, बल्कि उन्होंने शहर की तमाम सड़कों को रोककर जैम जैसे हालात पैदा कर दिए। इतना ही नहीं, प्रदर्शनकारियों ने गिलगित सिटी में मुख्यमंत्री के आवास के सामने भी धरना दिया, जिसमें हजारों प्रदर्शनकारी पाकिस्तान सरकार और उनकी नीतियों के खिलाफ नारे लगा रहे थे। प्रदर्शनकारियों ने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के घर के सामने भी धरना दिया।
पाकिस्तान को ये डर सता रहा है कि गिलगिट के इस हिस्से पर भारत कब्जा कर सकता है और इसी वजह से पाकिस्तान सेना के प्रमुख कमर जावेद बाजवा को इस इलाके की जिम्मेदारी सौंपी गई है और चीन के ड्रीम प्रोजेक्ट की हिफाजत के लिए पाकिस्तान की सरकार गिलगिट बाल्टिस्तान के लोगों पर लगातार जुल्म ढा रही है। लेकिन सच तो ये है कि अब इस जुल्म की इंतहा वहां के लोगों के लिए हो गई है और वो अपनी आवाज़ को दबाने के लिए किसी भी कीमत पर राजी नहीं है।
किसी मरीज की जान बचाने के लिए उसे खटिया पर लिटाकर अस्पताल ले जाने के तमाम किस्से आपने देखे और सुने होंगे, लेकिन आज हम आपको वो हकीकत दिखाने जा रहे हैं जिसमें एक तेंदुए की जान बचाने के लिए खटिया को कुएं में उतारा गया। एक नहीं, दो दो खटिया। ये सब वाकया हुआ मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले में।
सुबह जब गांव वाले खेतों की तरफ बढ़े तो उन्हें तेंदुए की आवाज सुनाई पड़ी। खोजबीन करने पर उन्हें खेत में कुएं में एक तेंदुआ दिखा जो बाहर निकलने के लिए छटपटा रहा था। गांव वालों ने फौरन वन विभाग के कर्मचारियों को उसकी जानकारी दी। खबर मिलते ही मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम ने तेंदुए को कुएं से बाहर निकालने के लिए रस्सियों के सहारे एक खटिया कुएं में डाला। इस दौरान कई गांव वाले और वन विभाग के लोग कुएं में झांकते दिखे।
हम्म वो काट दिया। काट दो। आओ। वाह यार, मानना पड़ेगा। चलो अब लोहे की राड ला कुआं को, कोई के पास लोहे की राड है? कहाँ गए देवराज? देवराज पतली वाली राड है, दो दो तीन तीन हाथ कोई को कुआं बंद रहा हो पास में देखो। अब मत करो।
अब एक काम करो, उसको रस्सी अब अब मत करो, अब वो पानी में डूबेगा।
कुएं के बाहर लोगों की आवाज सुनकर तेंदुआ डर गया। माना जा रहा है कि इसी डर की वजह से उसने खटिया के पायों में बंधी रस्सियों को काटना शुरू कर दिया। जिन रस्सियों के सहारे तेंदुए को बचाया जाना था, उसने एक एक कर उन चारों रस्सियों को काट डाला। वन विभाग के कर्मचारियों ने जब तेंदुए के डर को भांप लिया तो सभी लोग कुएं से दूर चले गए।
अरे वहां नहीं चढ़ पाएगा वो, चढ़ता तो कल से नहीं चढ़ जाता वो।
इसके बाद तेंदुए की जान बचाने के लिए वन विभाग की टीम के पास एक और खटिया उतारने का ही रास्ता बचा था। बताया गया कि रायसेन जिले के भैंसवाई कला गांव में तेंदुआ उस वक्त कुएं में गिरा जब उसे प्यास लगी थी और वो पानी पीने के लिए कुएं के पास गया। संतुलन बिगड़ने की वजह से वो कुएं में गिर पड़ा।
तेंदुए को सही सलामत बचाने का काम पूरा नहीं हुआ था। कोई और रास्ता नहीं दिखा तो वन विभाग की टीम ने एक और खटिया कुएं में डाला। इस बार तेंदुआ न केवल खटिया पर आराम से बैठ गया, बल्कि उसने रस्सियों को भी काटने की कोशिश नहीं की। सब कुछ उम्मीद के मुताबिक होता देख वन विभाग की टीम ने अपनी गाड़ी की मदद से खटिया को कुएं के बाहर खींचना शुरू किया और जैसे ही खटिया कुएं के बाहर आया, तेंदुआ जमीन पर उतर आया और कुछ देर ठिठक कर इधर उधर देखने के बाद जंगल की तरफ भाग गया।
गांव वालों की समझदारी और वन विभाग की मदद से आखिरकार तेंदुए को बचा लिया गया। कभी एक ज़माने में जंगली जानवरों को देखते ही लोग उसकी जान के पीछे पड़ जाते थे, लेकिन अब जागरूकता की वजह से जंगली जानवरों की जान बच रही है।
नमस्ते।